दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम। जैसे कि आप सभी को पता है, बॉलीवुड मूवीज के फैंस का टेस्ट बिल्कुल बदल चुका है, जिस वजह से बॉलीवुड फैंस बॉलीवुड फिल्मों को लेकर बिल्कुल भी एक्साइटेड नहीं है। वहीं इस महीने box office पर कई फिल्में रिलीज हुई, जिसमें साउथ से लेकर बॉलीवुड फिल्में भी शामिल है और खास करके aamir khan की फिल्म Laal Singh Chaddha और साउथ की फिल्म Karthikeya 2 के बीच भी काफी बड़ा क्लेश देखने को मिला। जी आपको बता दें, aamir khan की फिल्म जो काफी बिग बड़ी बजट फिल्म थी, वहीं Laal Singh Chaddha फिल्म का बजट था एक सौ अस्सी करोड़ रुपए और इतने बड़े बजट में बनाए जाने की वजह से माना जा रहा था बॉलीवुड सुपरस्टार aamir khan की film Laal Singh Chaddha box office पर काफी ज्यादा कमाई करेगी, क्योंकि इस फिल्म को इंडियन box office पर लगभग साढ़े तीन हजार से ज्यादा स्क्रीन पर रिलीज किया गया था। लेकिन इसके बावजूद aamir khan की film Laal Singh Chaddha box office पर कोई बड़ा धमाका नहीं कर पाई और फिल्म का अभी तक का box office collection सिर्फ उनपचास करोड़ रुपए के आसपास रहा और माना जा रहा है film life time box office पर साठ से सत्तर करोड़ रुपए से ज्यादा का कलेक्शन बिल्कुल भी नहीं कर पाएगी और बाइकॉट ट्रेंड होने की वजह से बॉलीवुड फिल्में लगातार box office पर पिटती हुई नजर आ रही है। इसी के साथ साउथ की फिल्म Karthikeya 2 की बात करें तो Karthikeya 2 फिल्म को 12 अगस्त के दिन box office पर रिलीज किया गया था, लेकिन इस फिल्म को हिंदी box office पर सिर्फ 60 स्क्रीन पर रिलीज किया गया, जो कि अब तक की पैन इंडिया फिल्मों में सबसे कम स्क्रीन पर रिलीज होने वाली फिल्म बनी, जिस वजह से माना जा रहा था Karthikeya 2 film box office पर काफी बड़ी फ्लॉप साबित होगी, जिस वजह से इस फिल्म के डायरेक्टर और प्रोड्यूसर थिएटर मालिकों से काफी ज्यादा निराश थे। लेकिन इसके बावजूद इस फिल्म को लेकर काफी अच्छा बuzz देखने को मिला और बॉलीवुड फैंस ने भी इस फिल्म को काफी ज्यादा सपोर्ट किया। जी आपको बता दें, फिल्म के हिंदी से लेकर तमिल के शो में काफी ज्यादा स्क्रीन में उछाल देखा गया, जिस वजह से यह फिल्म अपने दूसरे दिन अपने पहले दिन के मुकाबले लगभग 300% से ज्यादा की ग्रोथ पाने में कामयाब हुई। लेकिन माना जा रहा है फिल्म को लेकर काफी ज्यादा क्रेज होने की वजह से इस फिल्म के आने वाले दिनों में box office पर और भी कलेक्शन बढ़ेगा और अभी तक का इस फिल्म का total Indian box office collection लगभग 24 करोड़ 1 लाख रुपए से ज्यादा हो चुका है। वहीं फिल्म का बजट 22 करोड़ रुपए है, जिस वजह से यह फिल्म अभी से box office पर सक्सेसफुल साबित हुई और माना जा रहा है फिल्म के दिन पर दिन कलेक्शन बढ़ने की वजह से यह फिल्म aamir khan की फिल्म Laal Singh Chaddha के कलेक्शन को भी पीछे छोड़ देगी। तो दोस्तों, अगर आपने aamir khan की फिल्म Laal Singh Chaddha और साउथ की फिल्म Karthikeya 2 देखी है तो आपको इन दोनों फिल्मों में से कौन सी फिल्म सबसे ज्यादा पसंद आई और आप इन दोनों फिल्मों में से कौन सी फिल्म को कहोगे सबसे बड़ी ब्लॉकबस्टर और सबसे बड़ी फ्लॉप फिल्म, साउथ की फिल्म Karthikeya 2 को या फिर aamir khan की फिल्म Laal Singh Chaddha को? आपकी राय हमें नीचे कमेंट कर जरूर बताएं।